हेलो दोस्तों यार, कैसे आप सभी लोग। आज का वीडियो काफी स्पेशल रहने वाला एक नई इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि टोटली थ्री इन वन होने वाली है। ओला जैसे भी दिखेगी, सिंपल वन जैसा भी दिखेगी एंड एथर की 450X जैसा भी देखने को मिलने वाली है। और सबसे पहले इसकी प्राइसिंग शुरू होने वाली है एटी फाइव थाउजेंड रुपीज से। इसके हिसाब से 200 किलोमीटर तक रेंज मिलेगी, चेन ड्राइव मोटर भी देखने को मिलने वाली है और भी बहुत कुछ आपको डिटेल इस वीडियो में सब कुछ देने वाला, जो कि यूट्यूब पे कहीं पर भी आपको ये डिटेल देखने को नहीं मिलने वाली है। सो आने वाले टाइम में आप इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो ये three in one best budget price में देखने को मिलने वाली इलेक्ट्रिक स्कूटर आपके लिए बेस्ट हो सकती है। So without any waste time let's start this video. सबसे पहले ये जो ब्रांड है वो इंडियन ब्रांड है, Bengaluru based Tezar electric scooter. और इस कंपनी ने अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर को एट एक्सपो में काफी बार शोकेस भी किया है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और उसके बाद काफी कस्टमर इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के ऊपर अट्रैक्टिव भी हुए हैं, चाहे वो जैसे मैंने बोला कि यार थ्री इन वन है, इसीलिए जिनको भी ओला जैसे भी चाहिए, एथर जैसा भी लुक चाहिए या सिंपल वन जैसा भी लुक चाहिए तो उनके लिए बेस्ट बेस्ट हो सकती है। लेकिन एथर ओला की जो प्राइसिंग है वो बहुत ही ज्यादा होती है, इसलिए कंपनी ने इंडिया के पार्ट ज्यादातर यूज करके कम प्राइस में ये इलेक्ट्रिक स्कूटर कस्टमर तक पहुंच सके, इसके लिए इन्होंने इसको बनाया है। सबसे पहले इसमें आपको तीन मॉडल देखने को मिलने वाले हैं। स्टार्टिंग वाले मॉडल की रेंज आपको 110 किलोमीटर से शुरू होगी, मिड वाले की 140 किलोमीटर की आईडीसी रेंज देखने को मिलेगी एंड जो टॉप वाला होगा उसमें 200 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलेगी। हालांकि कंपनी अभी काफी एक्टिव रह रही है सोशल मीडिया पर। अभी इन्होंने N one and N one pro को थोड़ा सा फीचर्स वगैरह इन्होंने अनवील किए हैं, बट जो टॉप वाला मॉडल रहेगा जिसमें 200 किलोमीटर की रेंज रहेगी वो सबसे हाईएस्ट चलने वाला मॉडल रहने वाला है। सबसे पहले दो मॉडल के बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं, N one and N one pro के बारे में। दोनों में आपको रेंज एंड कुछ फीचर्स में डिफरेंट देखने को मिलेंगे, लुक वाइज सेम ही रहेंगे। एन वन की बात करें तो 110 किलोमीटर तक रेंज मिलेगी, 60 के एम पी एच तक स्पीड देखने को मिलेगा एंड जिनका भी बजट कम है उनके लिए इसमें BLDC motor भी कंपनी प्रोवाइड कर सकती है। एंड काफी कस्टमर को चेन ड्राइव मोटर चाहिए होती है, लॉन्ग लाइफ चलती है, तो उनके लिए एन वन प्रो मॉडल रहने वाला है जिसमें 140 किलोमीटर की आईडीसी रेंज होगी, but company true range directly 132 kilometre की बता रही है। स्पीड इसका 70 के एम पी एच का रहने वाला है, चेन ड्राइव मोटर देखने को मिलेगी एंड इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में जो बैटरी रहेगी 3.5 किलोवाट आवर की बैटरी देखने को मिलने वाली है। और कंपनी ने बजट का बहुत ही ध्यान रखा है दोस्तों, जिनको भी 200 किलोमीटर वाला मॉडल चाहिए उनका बजट ज्यादा होगा तो वो भी आगे वाला मॉडल ले सकते हैं, जिनको 200 किलोमीटर तक रेंज मिलेगी, 70 टू 80 के एम पी एच का स्पीड देखने को मिलेगा एंड और भी थोड़े से फीचर्स इंक्रीज कर सकती है। फ्रंट से अगर आप देखोगे तो सेम आपको ओला जैसा आपको हेडलाइट देखने को मिलने वाला है एंड साइड से देखोगे तो एथर एनर्जी की जो 450X electric scooter आती है वैसा लुक आने वाला है, या सिंपल वन इलेक्ट्रिक स्कूटर जैसा लुक आपको देखने को मिलेगा। बट सिंपल वन और जो ओला इलेक्ट्रिक है उनके प्राइसिंग बहुत ही ज्यादा होते हैं, इसीलिए काफी कस्टमर प्राइसिंग की वजह से अफोर्ड नहीं कर पाता। सो उनके लिए ये बजट फ्रेंडली वाला मॉडल बेस्ट से बेस्ट हो सकता है। मतलब आप सीधा सीधा बोल सकते हो सस्ता ओला या सस्ती सिंपल वन एथर एनर्जी की इलेक्ट्रिक स्कूटर वाला मॉडल इंडियन मार्केट में जल्दी देखने को मिलने वाला है। पूरी तरह से कम्प्लीटली गाइज इंडियन ब्रांड है, बेंगलुरु बेस्ड कंपनी है, स्टाइलिश लुक मिल जाता है, सिमिलर इलेक्ट्रिक स्कूटर है, ज्यादा बल्कि भी नहीं है, ज्यादा बड़ी भी नहीं है, अच्छी खासी आपको देखने को मिलेगी, जो कि काफी कस्टमर इसकी तरफ अट्रैक्टिव हो रहे हैं। अगर हम फीचर्स की बात करें तो नॉर्मल फीचर्स से लेकर हाईएस्ट फीचर्स तक आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे। डिस्प्ले की बात हो गई या चाहे जो सेफ्टी फीचर्स आते हैं वो आपको सब कुछ देखने को मिलेंगे, लेकिन वो प्राइसिंग के हिसाब से आपको फीचर्स मिलेंगे। और ऑलरेडी हमने इस पर वीडियो भी बनाया था टेजर इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में, क्योंकि एट एक्सपो में शोकेस हुआ है, तो आने वाले कुछ ही टाइम में ये कस्टमर को काफी अट्रैक्टिव करने वाली है। तो चलिए दोस्तों, अभी काफी बातें की, हम यहाँ पर मेन पॉइंट पर आते हैं प्राइसिंग के बारे में एंड कब तक इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी एंड क्या आपको फाइनली इसके लिए रुकना चाहिए, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले प्राइसिंग जो इसकी शुरू होती है एटी फाइव थाउजेंड रुपीज से स्टार्टिंग वाला मॉडल शुरू होगा, जिसमें आपको एक सौ दस किलोमीटर की आईडीसी रेंज देखने को मिलने वाली है। एंड जो हाईएस्ट मॉडल रहेगा वो आपको एक लाख दस हजार से लेकर एक लाख पंद्रह हजार रुपए तक एक शोरूम प्राइस में देखने को मिलने वाला है। और सबसे पहले कंपनी का फोकस तो यही रहने वाला है कि हम कम से कम अच्छे प्राइस में कस्टमर तक पहुंच सके, इसलिए कंपनी का प्लानिंग एंड जो डिजाइन वगैरह है वो थ्री इन वन रखा है। अगर हम लॉन्चिंग की बात करें तो ऑलरेडी कंपनी ने काफ़ी एक्सपो में इलेक्ट्रिक स्कूटर शोकेस की है एंड सभी कस्टमर को इसका लुक काफ़ी अच्छा लगा है, लेकिन और भी कुछ थोड़े थोड़े चेंजेस करके फाइनल लुक को नेक्स्ट टू थ्री मंथ्स तक आपको अनवील करने वाली है। और जल्दी इसकी और भी डिटेल देखने को मिलेंगी, क्योंकि कंपनी जो है काफी एक्टिव रह रही है। जो 200 किलोमीटर वाला जो मॉडल रहेगा उसके लिए काफी कस्टमर एक्साइटेड है। सो आपको क्या लगता है इस टेजर इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में? मेरे हिसाब से थ्री इन वन मतलब आपको लुक काफी अच्छा मिलने वाला है। सिमिलर इलेक्ट्रिक स्कूटर है, अगर आपका बजट कम है तो आप इसके लिए रुक सकते हो, बट आने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है ऑल ओवर इंडिया के लिए। स्टार्टिंग में दोस्तों ये बेंगलुरु से शुरू करेंगे। एंड वीडियो आपने यहाँ तक देखा है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करो। काफी हमारे व्यूअर्स सब्सक्राइब नहीं करते गाइस, आपके लिए हम वीडियो बनाते हैं। इस चैनल पर आपको क्वालिटी कंटेंट मिलेगा, वीडियो की क्वांटिटी कम होगी बट क्वालिटी कंटेंट देने की कोशिश हमारी हर वीडियो में रहती है। तो चलिए यार दोस्तों, मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।